आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ चुकी है एक बार फिर से बिहार से। आप लोग जानते हैं T R E one, T R E two के बाद तृतीय चरण का विज्ञापन आना है और वो फाइनली विज्ञापन जारी कर दिया गया है। आपका इंतज़ार समाप्त हो चुका है। आवेदन और परीक्षा की डेट पहले ही जारी कर दी गई थी, अब पूरा NOTIFICATION आपके सामने है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल बता रहा हूँ कि इसमें क्या-क्या बदलाव किए गए, ELIGIBILITY CRITERIA में क्या बदलाव है, परीक्षा पैटर्न में क्या बदलाव है, कितने पद हैं और क्या-क्या चीज़ें हैं इस NOTIFICATION में। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए विज्ञापन संख्या आप लोग देख लीजिए, कहीं से भी आपको ये ना लगे कि फेक विज्ञापन है। विज्ञापन संख्या बाईस बटे दो हज़ार चौबीस। ये जो विज्ञापन है इसमें दो डिपार्टमेंट के पद रहेंगे। जैसे टी आर ई टू आपने देखा होगा तो वहाँ पर तीन डिपार्टमेंट के पद थे। पहला था शिक्षा विभाग, दूसरा था ओबीसी विभाग और तीसरा था एससी एसटी विभाग। तो यहाँ पर पहला यहाँ पर देखिए शिक्षा विभाग है और दूसरा एससी एसटी विभाग है। तो दो विभाग के यहाँ पर पद शामिल किए गए हैं। अब ये पद भविष्य में बढ़ भी सकते हैं, घट भी सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। फिलहाल यहाँ पर दो डिपार्टमेंट की वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। और जो मीडिया के माध्यम से इंटरव्यू अभी कल ही आपने देखा होगा बीपीएससी चेयरमैन का आया है, तो वहाँ पर ये क्लू मिला है कि पदों की संख्या अच्छी खासी रहेगी। आज के समाचार पत्रों में भी आपने देखा होगा कि करीब सत्तासी हज़ार से नब्बे हज़ार के आसपास पद रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि जो भी अभ्यर्थी एलिजिबल हैं इसके लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन पत्र भरने के दिशा निर्देश जो बीपीएससी की वेबसाइट पर मिल जाएंगे। गवर्नमेंट जॉब सेंटर डॉट कॉम से भी आप फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि यहाँ पर कक्षा एक से पाँच, कक्षा छः से आठ, कक्षा नौ दस और कक्षा ग्यारह बारह सभी प्रकार के सभी अभ्यर्थियों के लिए भर्तियां हैं, यानी पीआरटी, जूनियर, टीजीटी, पीजीटी, ये सभी भर्तियां हैं। और यहाँ पर देखिए कई सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो सीधे तौर पर इस भर्ती से बाहर कर दिए गए हैं। तो अभी इसी वीडियो में आपको सारी डिटेल बता रहा हूँ। सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो बहुत आप घाटे में चल रहे हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, तुरंत करिए। ठीक है, अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पर बात कर लेते हैं अब कौन-कौन से अभ्यर्थी एलिजिबल हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए ELIGIBILITY CRITERIA के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर जो ELIGIBILITY CRITERIA दी गई, पहले जनरल ELIGIBILITY CRITERIA दिया गया है, इसके बाद फिर पद वाइज दिया गया है। तो जनरल CRITERIA देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है नंबर एक, भारत का नागरिक होना अभ्यर्थी, दूसरा विद्यालय अध्यापक के पद के लिए जो एनसीटी के रूल्स हैं उसके अनुसार आप निर्धारित एकेडमिक और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन आप रखते हो। अगर आप विशेष विद्यालय से संबंधित हैं तो आरसीआई द्वारा जो भी EGIBILITY CRITERIA निर्धारित किया गया उसको आप फॉलो करते हो। नंबर तीन, राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर जो शिक्षक पात्रता परीक्षा करवाई जाती है वो भी आप उत्तीर्ण हों। ठीक है, तो जो बात निकल के आ रही थी कि डोमिसाइल नीति लागू हो सकती है, तो यहाँ पर NOTIFICATION में साफ तौर पर आपको देखने को मिलेगा कि डोमिसाइल नीति लागू नहीं है, ना ही TRE 1 में लागू हुई, ना ही TRE 2 में और ना ही TRE 3 में। मतलब सभी राज्यों के अभ्यर्थी इसमें आवेदन करने के लिए पात्र हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कक्षा 1 से 5 तक जो EGIBILITY CRITERIA वो आपके सामने है। बोला गया कि न्यूनतम 50% अंकों के साथ आपने जो है इंटरमीडिएट किया हो और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा आपने किया हुआ है तो आप इसके लिए पात्र हैं। यानी ट्वेल्थ के बाद डीएलएड किया हुआ है तो आप पात्र हैं। या फिर ट्वेल्थ के, ट्वेल्थ में 45% है और जो एनसीटी के रूल्स 2002 हैं उसके अनुसार आपने कोई द्विवर्षीय डिप्लोमा किया तब भी आप पात्र हैं। या फिर आपने 4 वर्षीय बीएलएड कोर्स किया हुआ है जो इंटर के बाद होता है तो भी आप पात्र हैं। या फिर न्यूनतम 50% अंकों के साथ आपने किया हुआ है इंटर और शिक्षा शास्त्र में विशेष शिक्षा में डिप्लोमा द्विवर्षीय तो भी पात्र हैं। और अगर आपने स्नातक किया हुआ है और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा है तो भी आप पात्र हैं। तो जो उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी हैं वो इस कैटेगरी में आएंगे, स्नातक और द्विवर्षीय डिप्लोमा यानी डीएलएड। कहीं कहीं राज्यों में इंटर के बाद ही डीएलएड हो जाता है तो उसके लिए यहाँ पर ये ऊपर दिए गए हैं। तो ये हो गया प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। अब बाकी यहाँ पर देखिए नीचे लिखा हुआ है कक्षा 1 से 5 तक के लिए जो आपका सीटेट होता है वो आपके पास होना चाहिए। और जो बिहार राज्य के अभ्यर्थी हैं उनके लिए बीटेट होता है, तो बिहार टेट आपने किया हुआ तो भी आप इसमें पात्र माने जाएंगे। तो ये तो बात हो गई पहली बात प्राइमरी के लिए। N I O S D Ed वालों को यहाँ पर भर्ती से बाहर किया गया है और बी एड वालों को भी भर्ती से बाहर किया गया, प्राथमिक में फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं जूनियर के लिए। तो जूनियर के लिए बोला गया है, जूनियर में एक्चुअल में यहाँ पर जो पद हैं विषय के अनुसार हैं, जैसे गणित विज्ञान का एक शिक्षक होगा, सामाजिक विज्ञान के अलग शिक्षक होगा, भाषा शिक्षक अलग होंगे। तो तीन प्रकार के यहाँ पर पद हैं। तो संबंधित सब्जेक्ट से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसमें कौन-कौन से अभ्यर्थी एलिजिबल रहेंगे, तो बोला गया स्नातक आपने किया हो और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा यानी स्नातक और बीटीसी या डीएलएड तो आप पात्र हैं। या फिर आपने स्नातक किया हुआ है या पीजी किया हुआ है 50% मार्क्स के साथ और बीएड किया हुआ है तब भी आप इसमें पात्र हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो जो चार वर्षीय बी एड कोर्स होता है वो भी पात्र हैं, या इंटर के बाद चार वर्षीय B A B S C Ed course होता है तो भी आप पात्र हैं, या न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ स्नातक हैं और एक वर्षीय विशेष बी एड आपने किया तब भी पात्र हैं, या न्यूनतम पचास परसेंट पचपन परसेंट अंकों के साथ आपने जो है पीजी किया हुआ और तीन वर्षीय जो इंटीग्रेटेड बी एड एम एड होता है तब भी आप पात्र हैं। तो कई सारी क्राइटेरिया इसमें दिया गया, मतलब बीटीसी और डीएलएड सभी प्रकार के अभ्यर्थी इसमें भी पात्र हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पर कॉम्बिनेशन बताया गया है, कॉम्बिनेशन आपके लिए यहाँ पर ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि बोला गया अगर आप छः से आठ में सामाजिक विज्ञान के लिए आवेदन करना चाह रहे हैं तो स्नातक स्तर पर इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान में कोई दो विषय अपने स्नातक में पढ़े हुए होने चाहिए। अगर आप गणित विज्ञान के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो स्नातक स्तर पर गणित, सांख्यिकी, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान यानी वनस्पति विज्ञान या जंतु विज्ञान में से कोई भी दो विषय अपने पढ़े हुए होने चाहिए। इसके लिए भी यानी जूनियर के लिए भी N I O S D El Ed अठारह महीने का जो कोर्स होता है वो पात्र नहीं है, ठीक है। तो ये बात हो गई। और ये आपको बता दें जूनियर की भर्ती के लिए यहाँ पर जो है जूनियर टेट सी टेट आपके पास होना चाहिए। अब यहाँ पर नीचे सी नंबर पे आएंगे तो S C S T department के अंतर्गत जो भर्ती आई हुई है उसमें भी यहाँ पर देखिए बोला गया है कि कम से कम पचास परसेंट अंकों के साथ स्नात स्नातक या स्नातकोत्तर और बीएड आपने किया हुआ तो इसके लिए भी आप पात्र हैं। इसके बाद नीचे आते हैं संगीत, ललित कला, ये डांस, ये भी सब्जेक्ट दिए गए हैं तो इसको हम अगले में कवर करेंगे। टीजीटी का देख लेते हैं। तो टीजीटी के लिए बोला गया न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ आपने जो है स्नातक किया हुआ है और या तो बीएड किया हुआ है आपने, ठीक है, या फिर विशेष शिक्षा में बीएड किया हुआ है तो भी आप इसके लिए पात्र माने जाएंगे, ठीक है। अगर आप विशेष विद्यालय से संबंधित हैं तो आपके पास सी आर आर नंबर भी होना चाहिए। अब यहाँ पर देखो जो शिक्षा विभाग की नॉर्मल वैकेंसी है या एस सी एस टी विभाग की वैकेंसी है, इसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी बताया गया है कि किस सब्जेक्ट के लिए क्या कॉम्बिनेशन यहाँ पर रहेगा। तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपको समझना ज़रूरी है। अगर आप सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं समझेंगे तो आपके लिए समस्या यहाँ पर हो सकती है, ठीक है। तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बिना देखे आप आवेदन मत करिएगा। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अब इसका बता दिया मैंने। अब पीजीटी की बात कर लेते हैं। तो पीजीटी के लिए बोला गया है चाहे आप शिक्षा विभाग की भर्ती की बात करें या S C S T welfare department की वैकेंसी की बात करें, तो यहाँ पर देखिए बोला कि न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ आपका पीजी होना चाहिए और बीएड होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपके पास होना चाहिए। अब एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आप टीजीटी के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपके पास एसटेट होना चाहिए पेपर वन क्वालिफाई, ठीक है। अगर आप पीजीटी के लिए आवेदन कर रहे हैं तो एसटेट का पेपर टू होना चाहिए क्वालिफाई। तो ये बात समझिएगा, यानी प्राइमरी जूनियर के लिए सीटेट आपका चल जाएगा और टीजीटी पीजीटी के लिए आपका जो है एस्टेट चलेगा, जिसकी परीक्षा अभी हाल ही में होनी भी है और पहले भी एस्टेट करवाए गए हैं। तो एक चीज़ आपको यह बता दूं कि क्या यहाँ पर एलिजिबल हैं पेयरिंग वाले या नहीं। तो अगर आप देखेंगे तो NOTIFICATION में सबसे ऊपर ही कहीं दिखाया गया था, मैं आपको ऊपर ले चलता हूँ। हाँ, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ साफ तौर पर कि इस विज्ञापन में शैक्षणिक प्रशैक्षणिक योग्यता एवं शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट एस्टेट में एपियरिंग कैंडिडेट को सम्मिलित नहीं किया जाएगा। मतलब एपियरिंग कैंडिडेट यहाँ पर अलाउड नहीं है, चाहे आप सीटेट एपियरिंग में हो या एस्टेट एपियरिंग में हो या बीएड एपियरिंग में हो या पीजी या ग्रेजुएशन एपियरिंग में हो, एपियरिंग कैंडिडेट बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। आवेदन करने की लास्ट डेट जो कि है तेईस फरवरी, तेईस फरवरी तक आपका जो रिजल्ट डिक्लेयर हो जाना चाहिए, तभी यहाँ पर इस भर्ती में आप फॉर्म भर पाओगे, अदरवाइज यहाँ पर फॉर्म नहीं भर पाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर एज देख लीजिए, बोला गया एज की गणना जो होगी आपकी वो एक अगस्त दो हज़ार तेईस से की जाएगी, आज की डेट से नहीं की जाएगी, एक अगस्त दो हज़ार तेईस से की जाएगी। और अगर आप एक से पाँच की वैकेंसी में शामिल होना चाहते हैं, छः से आठ की वैकेंसी में शामिल होना चाहते हैं, तो न्यूनतम आपकी एज अठारह वर्ष होनी चाहिए। लेकिन आगे बोला गया है शिक्षा विभाग से के माध्यमिक यानी नौ से दस या ग्यारह बारह के अध्यापक तथा S C S T welfare department की जो वैकेंसी चाहे छः से दस वाली हो या ग्यारह से बारह वाली हो, इसमें आपकी जो मिनिमम एज है ट्वेंटी वन ईयर्स होने चाहिए। मैक्सिमम एज की बात कर लेते हैं तो सभी पदों के लिए जो मैक्सिमम एज है अनारक्षित पुरुष के लिए थर्टी सेवन ईयर्स, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुष महिला के लिए है, और अनारक्षित महिलाओं के लिए भी चालीस वर्ष है, एस सी एस टी के अभ्यर्थियों के लिए बयालीस वर्ष है। यानी कि जो अनरिजर्व कैटेगरी की महिलाएं हैं उनके लिए भी मैक्सिमम एज चालीस वर्ष रहेगी और बाकी के लिए सैंतीस वर्ष रहेगी। तो जनरल ELIGIBILITY CRITERIA मैंने यहाँ पर कवर कर दिया है। उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये जो सिलेबस वगैरह है ये चीज़ें मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है। वैसे मैं आपको इतना बता दूं कि यहाँ पर जो सिलेबस वगैरह है इसमें कोई चेंज मुझे दिख नहीं रहा है। जो टी आर ई 2 का सिलेबस है लगभग लगभग सेम सिलेबस है। बाकी जो भी इसकी बारीकी होंगी मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा और उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिंड कमेंट में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग जो है इसको देख सकते हो।
अंत में ऑनलाइन आवेदन करने की बाकी डेट बता देता हूँ। तो देखिए, रजिस्ट्रेशन और फीस पेमेंट आपका 10 फरवरी से चलेगा 23 फरवरी तक, और विलंब शुल्क के साथ आपका रजिस्ट्रेशन और फीस पेमेंट चलेगा 25 फरवरी तक। यानी दो दिन आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, तेईस, चौबीस, पच्चीस, जिसमें आपको लेट पेमेंट लगेगा। 10 फरवरी से ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो जाएंगे और 25 फरवरी आवेदन करने की हर हाल में अंतिम डेट रहेगी। इसके बाद डेट आपकी बढ़ाई नहीं जाएगी। परीक्षा की डेट आप लोग पहले से जानते होंगे, 7 मार्च से लेकर के 17 मार्च तक परीक्षाएं हैं इसकी। थोड़ा बहुत अगर दिक्कत आई तो थोड़ा बहुत डेट आगे पीछे भी हो सकती हैं। तो उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।